मैं सभी SSC GD candidate से हाथ जोड़कर निवेदन करना चाहता हूं, आप सभी लोग इतना ट्वीट कीजिए आज कि ट्रेंडिंग नंबर वन पर जाना चाहिए। आखिर क्या कसूर है उन अभ्यर्थियों का जिनके पॉइंटों में नंबर ज़्यादा है? क्या उन्होंने इस भर्ती को तीन साल नहीं दिए? क्या वो तीन चरणों में पास नहीं होकर आए हैं? आखिर उनको मेरिट लिस्ट में बाहर किस आधार पर किया जा रहा है? क्या वो भर्ती के हकदार नहीं है? क्या वो वर्दी पहनने के हकदार नहीं है? क्या विदेश के हालात ठीक चल रहे हैं? आप मुझे बताइए। चीन के साथ तनातनी चल रही है। सरकार से संसद में पूछा गया अर्धसैनिक बल में कितने पद खाली हैं, तो जवाब आता है एक लाख से अत्यधिक पद खाली हैं। अरे मेडिकल फिट कैंडिडेट अस्सी से नब्बे हज़ार के बीच में होंगे और साठ हज़ार वैकेंसी हैं। अगर यदि इसमें तीस हज़ार वैकेंसी और बढ़ाकर सभी मेडिकल फिट कैंडिडेट को JOINING दे दी जाती है तो इस दे इस उन अभ्यर्थियों का कितना भला हो जाएगा। आखिर उस अभ्यर्थी की क्या गलती है? वो तो बेचारा रिटर्न पास भी है, फिजिकल की तुम्हारी कट ऑफ में भी आया, मेडिकल की कट ऑफ में भी आया। तुमने ये पहली अभ्यर्थ भर्ती देख रहा हूँ भाइयों जिसमें तीन तीन बार कट ऑफ लगा दी गई। पहले रिटर्न के लिए कट ऑफ लगाई जाती है, फिर उसको रिवाइज किया जाता है, फिर मेडिकल के लिए भी कट ऑफ लगाई जाती है। अब एक कट ऑफ की और मार झेलेगा ये युवा, बर्दाश्त नहीं करेगा। हम अपना हक मांग रहे हैं, कोई हम भीख नहीं मांग रहे हैं। जय श्री नारायण हरि, जय हिंद। आप सभी लोग अत्यधिक ट्वीट कीजिए।